तो मैडम भी जनाब के पीछे पीछे शिमला पहुंच गई हैं और सबसे ज़्यादा बेस्ट पार्ट भाई, दिल खुश हो गया बच्चे के मुंह से जब वो प्यारी सी आवाज़ सुनी थी। हालांकि वो ये अम्मी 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 कहलवाते रहते हैं, लेकिन बच्चे ने कहना क्या सीखा है, मम्मा, जो कि उसकी नानी ने सिखाया है। क्योंकि नानी दिन रात जो चीज़ें सिखाएंगी बच्चा वही तो सीखेगा। माँ बाप तो इतना ज़्यादा ध्यान देते नहीं हैं क्योंकि नानी के पास वो ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है। लेकिन उसने मम्मा ही सही, इतने प्यारी आवाज़ थी उसकी वाकई में। जब उसने कहा ना मम्मा, और जनाब का कर दिया पचका। जब कहा घूमने चले घूमने चले, तो उसने गर्दन हिला के कहा नहीं मम्मा, यानी कि मेरी माँ को आने दो, उसके साथ मैं जाऊँगा। क्या जनाब आपका तो आपका बच्चा भी पचका कर देता है। इतने दिनों में भी अपने बच्चे के साथ वो बॉन्डिंग नहीं बना पाए जो कि आजकल के बच्चों का अगर आप देखोगे तो पापा के साथ ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि उनको पापा के साथ बाहर घूमने का मौका मिलता है। जो भी व्हीकल हो, चाहे गाड़ी हो, चाहे स्कूटी हो, चाहे बाइक हो, चाहे बुलेट हो, उस पर बैठकर बाहर घूमने का मौका मिलता है। बाहर से पापा लोग जो है ना उनको खाने पीने के लिए जो भी चीज़ें वो खाते हैं बच्चे, फिर चाहे चॉकलेट हो, चिप्स हो, वो सब दिला कर लेकर आते हैं। लेकिन भाई इनकी पता नहीं क्या है, इतने महीनों से घर पर हैं लेकिन बच्चे के साथ वो इतनी अच्छी बॉन्डिंग नहीं बना पाए कि बच्चे ने घूमने जाने से भी मना कर दिया। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। अब जाना आपके व्लॉग में क्या ही देखने को मिलेगा। पिछला वाला व्लॉग तो देख लिया था ट्रेन में, मैं मिस कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, मैं वो कर रहा हूँ। और जाने का मतलब ये था कि फ़्लाइट का इतना भी क्या डर, मतलब इतने दिन में भी आपके डर नहीं है। और रही बात उसकी, देखो भाई अगर सिर्फ डरना ही है मौत ज़िंदगी का तो किसी चीज़ का भी भरोसा नहीं है। हम अगर किसी व्हीकल पर भी नहीं है ना तो भी अगर हम सड़क पर चल रहे हैं तो भी अगर अल्लाह ताला को आपकी ज़िंदगी लेनी है तो सड़क पर चलते चलते भी ले सकता है, बेड पे सोते सोते भी ले सकता है, अपने खुद के घर में भी ले सकता है। अब अपने घर में इतने सारे लोग सो रहे थे और इतना बॉम्ब ब्लास्ट ये सब हुआ था, घर के घर ढह गए, बच्चे दब गए, सोते के सोते रह गए। तो वही तो ना, उनको थोड़ी ना पता था कि हम सो रहे हैं तो हम उठ नहीं पाएंगे या हमारी पूरी फैमिली बच नहीं पाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि डरना और ये सब चीज़ें करना एक अलग चीज़ है। बाकी ये है कि ज़िंदगी को अपने हिसाब से इजी लेना चाहिए और सिर्फ अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए, उसकी इबादत करनी चाहिए और उससे खैर की दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला खैर करे, सबके लिए खैर करे। तो ऐसे डर डर के ये सब चोचलेबाजी करना कि फ़्लाइट से ना जाकर, अगर काम इंपॉर्टेंट काम है तो उसमें ट्रेन में ज़्यादा टाइम लगता है, ट्रेन का सफ़र कर रहे हैं। मैडम पहुंची हैं प्लेन से क्योंकि वो तो मैडम है, the crew, the cabin crew. अब क्योंकि मैडम नहीं आई हैं तो सुपर बोरिंग है, उसमें क्या ही करेंगे। तो चलो जो सड़क पे बच्चे पटाखे बेच रहे हैं उनके, अरे भाई जनाब आपके पास तो इतने सारे पैसे, आप इन बच्चों से ख़रीद कर और किसी और बच्चों को ये गिफ्ट कर सकते थे, तो पूरे पूरे बॉक्सेस उनके ख़रीद लेते। इतनी चिंदीगिरी भी किस काम की। उस बेचारे बच्चे को क्या पता कि मेरे एक सौ, डेढ़ सौ या सौ पचास रुपये के लिए ये कितना कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं कि ये इस क्लिपिंग से लाखों कमाएँगे। एक बच्चे के वो बॉक्सेस गिन रहे हैं कि कितने हैं, गिन लो, तो वो लड़की कह रही है मेरे भी गिन लो। तो ये वही गरीब बच्चे हैं जो बेचारे ये सारी चीज़ें सड़कों पर बेच कर वो पैसे से ले जाकर अपने माँ बाप को देते हैं, या फिर यूँ कह लो कि किसी कंपनी के लिए या किसी भी एक जो भी कोई पर्टिकुलरली ये पटाखे वगैरह सब बन-, बनाते हैं, जो फैक्ट्री होती है उनके लिए ये लोग इस तरह से घूम घूम के सेल करते हैं। और बच्चों से वो सारा सामान लेने के बाद बच्चे बनकर और उनके साथ चटापटी, अरे भाई बच्चों के साथ ही खेल ली होती कि चलो भाई उनसे ख़रीद लिया है, चलो अब उन्हीं के साथ ही ये जो है इंजॉय करते हैं इसको फोड़ फोड़ कर, ताकि वो बच्चे भी खुश हैं, उनको भी दे दिए होते कि लो भाई तुम भी फोड़ो, क्योंकि अब तक वो इसलिए नहीं फोड़ रहे थे क्योंकि उनको उससे अर्न करना था, कमाना था उनको बेचकर। लेकिन अगर आपने उन वो बेच दिया है तो ये उनकी खुशी के लिए उनके साथ भी ये सारी चीज़ें फोड़ कर इंजॉय कर सकते थे, ताकि उन बच्चों को भी इंजॉयमेंट मिल सकता। सड़क पर उनको पट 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 तोड़ तोड़ के उनको जो है दोनों बचपने में जा रहे हैं, क्योंकि कैमरा ऐसा है ना जो सेंसर मोशन वाला है, तो वो जहाँ जहाँ घूमेंगे जो जो करेंगे तो कैमरा वो अपने आप ही जो है उधर ही तरफ ही मूव हो जाता है। तो उसको रख दिया, सलाम कर दिया, फिर अब वहाँ चले गए, केटल से गर्म पानी डाल लिया, वट एवर कॉफ़ी बना रहे हैं या जो भी कुछ बना रहे हैं। तो फ्रेंड हमने ये नहीं सोचा था कि यूजली जब हम ऐसा करते हैं तो हमें ऐसे करना पड़ता है, इतनी जल्दी उठना पड़ेगा, इतनी जल्दी ये करना पड़ेगा। जनाब बहुत आराम पसंद है, ऐसा लगता है जैसे ज़िंदगी में ना कभी मेहनत या टाइम के हिसाब से जन, कभी जनाब ने काम किया ही नहीं है। अरे भाई जिन लोगों को करना है तो करना है, फिर चाहे रात को तीन बजे उठकर करना हो, चाहे रात को पाँच बजे करना हो, या फिर पूरी रात नहीं सोना हो। इतनी फ्लॉलेस स्किन दिखाते हैं अपनी कैमरे पे फिल्टर लगा के, लाइटिंग लगा के, उसके बावजूद भी जनाब को बहुत ज़्यादा ओवर मेकअप की ज़रूरत है तो वो मेकअप वेकअप करा के लोकेशन पे पहुंच गए हैं। तो हम लोग निकल गए हैं हमारी दूसरी लोकेशन के लिए, और पता नहीं कैसा सॉन्ग आने वाला है। मुझे लगता है कि उसमें ये सारे शा-, शायद सिंगल ही होंगे, क्योंकि हीरोइन और एक्ट्रेस तो कोई नज़र आ ही नहीं रही है। अंकित है नहीं इस बार, तो ज़्यादा शूट नहीं कर पा रहा हूँ, बी टी एस भी नहीं डाल पाऊँगा, ये नहीं कर पाऊँगा। ये तेरह मिनट के भी बड़ा एहसान कर दिया इन्होंने, ये भी नहीं डालते तो कोई किसी का नुकसान नहीं होने वाला था। किसी भी जगह पे टूरिस्ट प्लेस पर अगर आप जा रहे हो और वहाँ पे कोई भी चीज़ ऐसी है जो फेमस है, उसके बारे में बता देने में, उसकी थोड़ी सी डिटेलिंग दे देने में कोई बुराई नहीं थी। तो जैसे ये जिस जगह लोकेशन पे गए हैं तो वहाँ पे सुनने में आया है कि वहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा फेमस मंदिर है। तो अगर आप मंदिर के अंदर भी नहीं जाते हैं तो कोई बात नहीं, वहाँ का थोड़ी भी हिस्ट्री अगर आप जानते हैं या उनके बारे में भी वहाँ पर बता सकते थे। ठीक है भाई, मैं मानती हूँ इस चीज़ के लिए, क्योंकि हमारे इस्लाम में मंदिर के अंदर जाने के लिए नहीं है, नहीं आया है तो नहीं आया है, कोई बात नहीं, it's okay. पर उसके बारे में बताने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, अगर आप उसी जगह पर घूम रहे हो, लेकिन ना ही उसके बारे में कोई बताया है। उसकी वजह से कई सारे लोग जो है वो कमेंट कर रहे हैं इस चीज़ के लिए कि जब दरगाह जाते हैं तो इनके साथ जितने भी चंगू मंगू हैं वो सब तो चले जाते हैं। भाई वो दरगाह जाते हैं क्योंकि वो दरगाह में उस चीज़ को मानते हैं, वहाँ पर वो मान्यता रखते हैं वहाँ, इसलिए वो जाते हैं। अगर इस्लाम में मंदिर जाना नहीं आया है तो उसमें क्या प्रॉब्लम थोड़ी ना है। लेकिन अगर आप उसी जगह पे ऐसी चीज़ें जगह पे घूम रहे हो जहाँ की बहुत ज़्यादा मान्यता है और वो बहुत ज़्यादा फेमस जगह है और उस, उस जगह के लिए लोग वहाँ पर जाते हैं और आप पर्टिकुलरली उसी जगह पर हो तो और आप वहाँ पर जिक्र नहीं कर रहे हो तो फिर तो लोगों के सेंटिमेंट हर्ट होंगे, क्योंकि आप तो सारी चीज़ें दिखाते हो। और फिर दूसरी बात, उससे पहले आप ये सारी चीज़ें नहीं कर कर दिखा रहे हो, जबकि इससे पहले अब से दो से तीन साल पहले आप मंदिर भी जाते थे, टीका भी लगाते थे, दिवाली भी मनाते थे, होली भी मनाते थे, तब आपको कोई ऐतराज़ नहीं था। हाँ, मैं उन मुसल-, खाली उन मुसलमानों की बात नहीं कर रही हूँ, मैं इनके जैसे लोगों की बात कर रही हूँ। एक वो मुसलमान लोग होते हैं जो कभी शायद मंदिर नहीं गए, कभी उन्होंने ऐसी चीज़ें नहीं की। एक वो होते हैं जैसे ये हैं जो अपनी अगर इनको एक्टिंग करनी हो तो पूजा पाठ भी कर लेंगे, मंदिर की लोकेशन पे भी चले जाएंगे, मंदिर के अंदर भी चले जाएंगे और हर चीज़ कर कर दिखा लेंगे। और जब अगर ऐसे होगा तो व्लॉगिंग कर रहे होंगे तो ऐसे बनकर दिखा देंगे जैसे इनसे ज़्यादा सख्त मुसलमान कोई नहीं है। ये उनके लिए है सिर्फ। और रही बात इस चीज़ की कि भाई हिंदू लोग हैं तो वो मस्जिद में नहीं जाते क्योंकि उनको मस्जिद नहीं, उनको मंदिर जाना चाहिए। और ऐसे ही मुस्लिम हैं तो वो अपनी इबादत के लिए मंदिर क्यों जाएंगे, वो मस्जिद में जाएंगे क्योंकि मस्जिद में नमाज अदा होती है। तो मुझे नहीं लगता कि किसी को इस चीज़ से कोई भी प्रॉब्लम होनी चाहिए जो मैंने अभी पॉडकास्ट में बोला है। और बात इस चीज़ की कि बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटीज़ में हैं जो हिंदू हैं, लेकिन और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो सेलिब्रिटी नहीं हैं, चाहे फिर वो नेता हो गए या फिर कोई भी हो गए। क्योंकि मैं अगर अजमेर जाती हूँ तो मैंने वहाँ पे देखा है बहुत लोग आते हैं नॉन मुस्लिम, वहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं क्योंकि वो मान्यता रखते हैं, वो मानते हैं उन चीज़ को और उनकी मन्नतें पूरी होती होंगी डेफिनेटली, इसलिए वो जाते हैं। कुछ लोग वहाँ मन्नत मांगने के लिए जाते हैं, कुछ लोग मन्नत पूरी होने के बाद जाते हैं। तो इसलिए अगर वो मान्यता रखते हैं तो वो इसलिए जाते हैं और मुझे नहीं लगता इसमें कोई प्रॉब्लम है। वैसे तो कहा जाए तो हम लोगों के जो मुसलमान हैं, यानी कि अगर इस्लाम को पूरी तरह से फॉलो किया जाए तो दरगाह पे जाने के लिए हमारे यहाँ पे भी मना आया है हुजूर का। क्यों? क्योंकि अल्लाह के अलावा और किसी को शामिल करना आया ही नहीं है, लेकिन मानते आ रहे हैं लोग पहले से ही, इसलिए उसको आज तक फॉलो करते जा रहे हैं। जैसे जैसे नई नई चीज़ें आ रही हैं या नया चीज़ें समझ में आ रही हैं तो ये सुनने को मिलता है। मैं बताऊं तो मेरे मायके में कोई नहीं जाता और मेरे ससुराल में जाती हैं, मेरी सास जाती थी, मतलब मेरे हस्बैंड जो मेरे ब्रदर इन लॉ हैं वो सब जाते हैं। लेकिन मेरे मायके में देखा जाए तो मेरे मायके में कोई नहीं जाता। और वो कहते हैं कि सिर्फ अल्लाह से मांगो, किसी से को भी इस चीज़ के लिए शामिल मत करो, क्योंकि अगर किसी की भी, किसी की भी अगर दरगाह बनी हुई है तो वो इंसान थे, उन्होंने भी अल्लाह से ही मांगा था। और जो लोग जाते हैं वो लोग ये मानते हैं कि उन्होंने इतनी इबादत कर दी है, उन्होंने वो इस, इस काबिल थे कि अल्लाह ने उन अल्लाह के प्यारे रहे हैं वो, इसलिए हम उनसे सिर्फ ये कहते हैं कि आप अपनी दुआ में हमारी दुआओं को शामिल कर लो। तो ये अलग-अलग थिंकिंग है लोगों की। लेकिन ये बात तो फैक्ट है कि अल्लाह के साथ सिवाय कोई माबूद नहीं है और उसके अलावा और कोई है ही नहीं, उसके अलावा कोई नहीं है कि आप जो है किसी से भी अपनी दुआओं के लिए या कैसे भी आप मन्नत के लिए किसी भी चीज़ के लिए उम्मीद रखें। रोशन कर दिया, म्यूज़िक लगा दिया, हो गया जनाब का व्लॉग पूरा। और जब तक तो बिल्कुल भी कंटेंट नाम की चीज़ नहीं थी, एटलीस्ट उसमें जब तक रू बेबी और मैडम शामिल नहीं हुए थे। इतना जिम करने के बाद भी, इतने दिनों से जिम करने के बाद भी, डाइट करने के बाद भी जनाब बोलते बोलते हाँफ रहे थे। मतलब आप कहें, हाँ मैं मानती हूँ कि भाई बहुत ज़्यादा चढ़ाई है, बहुत ज़्यादा चढ़ना पड़ रहा है इनको, लेकिन सीधी सी बात तो यही है कि जो इतना जिम करता है ना, मुझे नहीं लगता उनको शायद इतने हाँफने की ज़रूरत होगी। बाकी सब की हालत पतली थी, मतलब जनाब ने ले जाने से पहले बताया नहीं होगा, अंदर ही अंदर बेचारे सारे लोग जो ना बड़ा बुरा भला कह रहे होंगे जनाब को कि कहाँ ला के फंसा दिया। बाइक पर घूम रहे हैं, शूटिंग का ही सीन होगा वो कोई सा, और यहाँ पे जो है ना कोई एक गौशाला टाइप का सा कुछ बना हुआ है, तो कह रहे हैं कि यहाँ वैनिटी का इंतजाम नहीं हो सकता, तो इसलिए हम ऐसे ही घरों में बात कर लेते हैं जहाँ चेंज वेंज करने के लिए हम चले जाते हैं। और बेचारों को सबको चिढ़ा रहे, कैसा लगा शिमला तो मैं पहली बार, क्योंकि बेचारों की सबकी हालत पतली कर दी है इन्होंने। पूरा दिन बाहर घूम फिर के मटकने की बजाय फिर अब पहुंच गए हैं घर पर, जहाँ पे मैडम की थोड़ी सी क्लिपिंग ले ली है क्योंकि डेढ़ बजे घर पर पहुंचे हैं। हाँ जी, तो हो गई है सुबह और अब अगले दिन के पाँच बज रहे हैं, क्योंकि हम ऑब्वियसली ऑब्वियसली हम देर से आए थे तो ऑब्वियसली हम देर से उठेंगे। इनका ऑब्वियसली ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा निकलता है। और फिर अगले दिन इनको जो है फुर्सत मिली है पाँच बजे की कि चलो भाई अब निकलते हैं घूमने फिरने के लिए। और भाई मैडम की ड्रेसिंग सेंस भाई कमाल की थी। और फिर वो बच्चे को लेकर आता है निकू और फिर कहता है ओए आ गया हीरो, चले घूमने चले। और जब बच्चे ने पहले गर्दन हिला के कहा ना और उसके बाद कहा मम्मा, तो भाई अब तो तुम्हें समझ जाना चाहिए, तुम कुछ भी कर लो ना ना ना। और तभी तो कहा मम्मा का चमचा। कितने अच्छे तरीके से फोल्ड करके वो स्लीव्स उसकी फोल्ड कर रखी थी, मतलब ठंड पड़ रही है और बच्चे की आधी से ज़्यादा बाजू उसकी पूरी फोल्ड करके रख रखी है। अब मैडम आ गई है अपना ढीली ढाला सा हुडी पहन के, ये स्लीव इतनी फोल्ड किसने की है? अरे मैडम आपने की होगी या आपके किसी असिस्टेंट ने की होगी। जब वो अंदर से बाहर आया था तो स्लीव ऑलरेडी फोल्ड थी, तो पहनाते वक्त आपने फोल्ड की होगी। आधी इंग्लिश आधी इंग्लिश आधी हिंदी आधी हिंदी, टूटी फूटी इंग्लिश हिंदी। अब मैडम बोलेंगी, मैडम को बोलना भी ज़रूरी है, नहीं तो पता कैसे चलेगा कि मैडम the cabin crew हैं। ओ ओ सॉरी सॉरी थी। एरुएन एरुएन एरुएन। उसने एक बार पलट के नहीं देखा कि कौन पीछे से मुझे बुला रहा है, कौन मुझे देख रहा है, ये कौन मुझे पुकार रहा है मेरे को नाम से। तब मैडम को एक्चुअली बोलना पड़ा, why why you so angry, why you so angry, जैसे उस बच्चे को सारा कुछ समझ में आ ही रहा है। विद पापा सो लाइक पापा, कहना क्या चाहते हो? मैडम की ड्रेसिंग सेंस तो बिल्कुल कमाल की थी भाई, कमाल की। ऐसा लगता है कि ये एक या दो जीन्स इन्होंने ली हुई है डेनिम, और बस उन्हीं को रिपीटेशन में जब कभी बाहर जाना होता है, स्टाइल मारना होता है, तो बस इनको ये डेनिम नमजदर में आ जाती है। ये कहा किसने है इनको कि भाई तुम ये जो ना इस तरह के कपड़े पहनो, और क्या सोच कर ये पहन लेती हैं। इतने अच्छे अच्छे विंटर के कोट सूट आते हैं, और विंटर नहीं छोड़ो आजकल तो सैटिन के भी कोट सूट आते हैं जो आपके चल जाते हैं इस मौसम में, और आप कोई भी हल्का फुल्का सा उस पर कुछ भी और भी पहन लेना। और कितना पहली बात तो वूलन के ले लिए होते, जब आप घूमने फिरने जा रहे हो, पैसों की कमी है या अकल की कमी है? देखो मैंने सींग वाली पहन ली, देखो रूबी भी तुम भी टोपी पहनो, मैंने टोपी पहन ली, देखो मैंने सींग वाली पहन ली। तो जनाब कहते हैं क्या ही फ़र्क पड़ता है, पहले भी कार्टून लग रही थी, अभी भी कार्टून लग रही हो। वाह यार, तुम तो कहीं पर भी मैडम की बेइज्जती कर देते हो, और वो भी मैडम के दो दो नौकरों के सामने, यानी कि जो उनके असिस्टेंट है उनके सामने। तो अभी फाइनली ममाज बॉय मम्मी के पास मैं तैयार होने लगी, तो काफ़ी देर से मेरे पास नहीं था ना, इसलिए अब मैं अपनी गोद में लेकर इसको चलूँगा। तो तुमने इतनी अच्छी बॉन्डिंग बनाई नहीं भाई, जितने महीनों से तुम घर पर थे ना, उतने महीने में तो इतनी अच्छी बॉन्डिंग बन जाती कि तुम शायद वो बच्चा लपक कर अपनी मम्मी के पास जाता भी नहीं और आपकी गोद में घूमता। ऐसे में हिल स्टेशन पे चलने में अपने आप ही जब चढ़ाई होती है तो थकान होती है, और ऐसे में आप बच्चे को भी गोद में ले लो तो और भी थोड़ी सी ज़्यादा थकान हो जाती है। तो ऐसे में अगर पापा बेटे की बॉन्डिंग अच्छी होती तो क्या पापा की गोद में नहीं जाता बच्चा? अब भाई एक शोरूम में गए, एक शॉप पे गए, तो पता नहीं वहाँ से कुछ लिया भी है कि नहीं लिया है, खाली वहाँ पहुँच के फोटो खिंचा के ही बाहर आ गए हैं। बेचारे को ऐसे लिटा रखा है, ना लेटा हुआ सा लग रहा है ना बैठा हुआ सा लग रहा है, बेचारा एग्जॉस्टेड सा लग रहा है बच्चा, जैसे कितना ज़्यादा थक गया हुआ बैठा बैठा गाड़ी में भी। और उसको जो है वहाँ पे लिटा लुटू के चलो भाई चलो टॉय दिलाते हैं, कौन सा टॉय लेगा बेटा, कौन सा टॉय लेगा। और दुनिया भर के टॉय तो अभी मैडम ने खरीदे थे, दुनिया भर के टॉय घर में पड़े हुए हैं, तो क्या उसका फेवरेट एक या दो टॉय लाया नहीं जा सकता था कि तुम अपने साथ कैरी कर लेते उसको, जब इतना सामान कैरी कर सकती हो तो। लेकिन क्या करें भाई, लाखों रुपए कमाने वाले जो है हर महीने के, तो उनके लिए क्या ही फ़र्क पड़ता है, दुनिया भर की दुनिया की चीज़ें खरीद कर लाकर यहाँ पे फेंक दो। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको एक एक दो दो टॉय भी नसीब नहीं होते, और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनको जहाँ जाए वहाँ से टॉय खरीद लो, जहाँ जाए वहाँ से टॉय खरीद कर दे दो, या चाहे पर डे पर डे टॉय खरीद कर दे दो। कल आई थी, कल टॉय खरीद कर लेकर चली गई, आज आई हैं, आज टॉय खरीद कर लेकर चली गई हैं। अब मैं लास्ट टाइम उसी जैसे जगह पे आया था ना जहाँ पे मैंने कॉफ़ी पी थी, अब मैं उसी जगह पे आया हूँ, तो वहाँ पे कॉफ़ी बड़ी अमेजिंग मिलती है कि चलो हम कॉफ़ी पियेंगे। जब ये घर की लाइट में व्लॉगिंग करते हैं ना तो वहाँ इतनी अच्छी लाइटिंग होती है, प्लस जो है उसमें फ़िल्टर लगा देते हैं, तो मैडम के गाल गुलाबी बिल्कुल जैसे टिंट लगा हुआ हो, होठ गुलाबी बिल्कुल, जनाब के गाल गुलाबी बिल्कुल अलग ही एक मतलब ब्लश ऑन टाइप का हो जाता है। लेकिन एक्चुअली चेहरे इनके दिख जाते हैं जब ये घर से बाहर जाते हैं या किसी और के कैमरे में शूट होते हैं। इनको कहते हैं असली चेहरे इनकी, इनके असली चेहरे ये हैं। देख लो भाई, एक स्क्रीनशॉट लगाया है। अब मम्मी को देख लो जरा, भाई बात करने की बिल्कुल भी तमीज़ नहीं, और ऐसी चीज़ें बच्चों को कोई सिखाता होगा क्या? चलो आज वो छोटा है उसको समझ में नहीं आ रहा, कल को तो वो बड़ा होगा तब तो उसको समझ में आएगा। बच्चे को कहती हैं कि ये कॉफ़ी पी रहे हैं, तू नहीं पी सकता, तू ऐसे देखियो कि इनके पेट में दर्द हो जाए। अब यहाँ बिहाइंड the camera कुछ बातें चल रही होगी कि शायद मैडम के कपड़ों पर कुछ गिरा हुआ होगा जिसको जनाब ने टोका होगा, या फिर जनाब की हुडी मैडम ने पहना क्योंकि उस पर गिरा दिया होगा। तो कह रही थी उस पर हमने चाय गिरा दी थी, जो सूख कर चाय का कलर ऐसा हो जाता है, जो कि जनाब कह रहे होंगे कि तुमने कुछ गिरा दिया, तो हो सकता है उनको ऐसा लगा हो कि रू बेबी की पॉटी लगी हो उस पर। चाय ऐसी हो जाती है सूख के, आगे मत बोलना, चुप चुप चुप, आगे मत बोलना। लाल लाल थी, या तो वो सांवर वामर टाइप का कुछ था या तो फिर कुछ और था। स्ट्रॉन्ग चाय थी वो, सूखने के बाद ऐसी ही लगती है। तो सूखने के बाद तो ऐसी लगती है, सूखने दिया क्यों, तब उसको गीले कपड़े से साफ क्यों नहीं कर दिया था, इतनी गंदी क्यों हो? आपने भी आज तक चाय बहुत गिराई है वो मुझे पता है। और फिर वही म्यूजिक लगा दिया और मैडम वही अपना पोएम गाती रहती हैं, ये करो वो करो, my hand, इसके हैंड उसके हैंड, बच्चे के हाथ पकड़ पकड़ के हिलाती ढुलाती रहती हैं। भाई बच्चे के लिए लिए सनग्लास, और कान में ढंग से लगे नहीं है, वो कान के ऊपर ही रख रखी है, उसकी जो डंडी होती है ना जो कान के पीछे जाती है, वो उसका स्टेम उसको कान के ऊपर ही रख रखा है बच्चे को, और दोनों माँ बाप खुश हो रहे हैं। अरे भाई उसको पहले ढंग से पहना तो लो बच्चे को, उसके, उसकी जो गॉगल की जो स्टेम होती है वो किधर को जा रही है। अरे तुम कहाँ निकली जा रही हो अकेले अकेले? अरे आज वो देखो तुम्हारे पास है और वो बहुत देर से तुम्हारे पास खुश है, इसलिए मैंने सोचा मैं अकेले अकेले घूम लेती हूँ। सॉरी सॉरी, मैडम ने कहा है आज वो आपके साथ हैप्पी है ना, वैसे तो वो रहता नहीं है कभी भी, लेकिन आज वो आपके साथ हैप्पी है तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो मैं अकेले ही घूम लेती हूँ। तो बातों से समझ में आ जाता है ना कि जनाब लेते नहीं है, बच्चा उनके पास हैप्पी होता नहीं है, जनाब ने इतनी अच्छी बॉन्डिंग बच्चे के साथ बनाई नहीं है, बच्चा उनके पास कंफर्टेबल नहीं रहता। क्या पता भाई नोच लेते हो, दोनों भाई बहन ही ऐसे ऐसे, एक वो बुआ से चिढ़ता है, ऐसे अपने पापा से चिढ़ता है, कोई जीरो रिस्पॉन्स नहीं करता अपने पापा के लिए वो। और ऐसा लगता है ये जो झोला छाप कपड़े ना, ये संभाल संभाल के उन्होंने इसी स्पेशल ओकेशन के लिए रख रखे, चाहे दुबई जाएंगी घूमने के लिए तो वहाँ पे झोला छाप कपड़े पहन लेंगी, पता नहीं क्या स्टैंडर्ड है ये। और यहाँ घूमने फिरने के लिए आई, अरे भाई वूलन के इतने अच्छे अच्छे कोट सेट आते हैं, वो देखने से ही दिल खुश हो जाता है और गर्म भी होते हैं, तो उस टाइप के कपड़े नहीं पहने जा सकते इनसे। यहाँ कौन सा दुपट्टा डाल रखा है जो कोट सेट पे भी दुपट्टा डालोगी, तो फिर किस बात के लिए इतना सोचना। ढीले पहन लेने से क्या वो जस्टिफाई हो जाता है कि भाई ढीले पहन लिए तो तुम जो है इस्लामिक कपड़े पहन रखे हैं तुमने, जब भी बिना दुपट्टे के, बिना हिजाब के, बिना सिर ढके हुए हो, तो कम से कम ढंग के कपड़े पहन लो जो कम से कम ढंग की दिखो, लगो तो सही कि हाँ घूमने फिरने आई और कोई मिला आपको तो हाँ ये कहे कि हाँ वाकई में देखो सेलिब्रिटी है तो सेलिब्रिटी की तरह से दिख भी रही है। ना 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 भाई मैडम तो ऐसे लगती हैं कि जैसे बहुत बहुत ज़्यादा इतनी बिजीएस्ट, इतनी न्यू मदर हो कि उसको अपने कॉम करने की भी फुर्सत नहीं है। भाई अब तो सोलह महीने का हो गया आपका बच्चा, कम से कम अब तो सुधर जाओ। इवन न्यू मदर भी ऐसी नहीं रहती हैं, वो भी अपने आप को संभाल कर रखती हैं, अपने आप को संवार कर रखती हैं, मतलब बाल बनाना, मुंह धोना और फ्रेश होना, अपना मेकअप हल्का फुल्का सा लगा लेना, टिंट विंट लगाना, मतलब एक तरीके से दिखती हैं कि हाँ कोई उनके घर आए या वो किसी के घर जाए तो कोई ये ना कहे कि क्या क्या बाल बखेर रखे हैं, क्या अपने ऊपर जो है ना इतनी मतलब सब ऐसा हाल बना रखा है कि हाल बुरा कर रखा है। कोई न्यू मदर भी ऐसा नहीं करता जितनी सोलह महीने के होने के बाद वो अपने बच्चे को तभी ऐसा करती हैं। अपने व्लॉग को लाइव करने की तैयारी करी तो जहाँ पे ये बैठे हुए थे तो शायद वहाँ से वाईफाई ले लिया होगा इन्होंने कैफ़े में, और वही जो है मैडम बच्चा सो गया है, अपने व्लॉग की तैयारी कर रही हैं, वहीं एडिट कर रही हैं। ना इनके पास चंगू है ना इनके पास मंगू है, पता नहीं अगर एक की शादी हो रही है और उसकी तैयारी हो रही है तो दूसरे को क्यों नहीं लेकर आई है साथ में, लेकर आना चाहिए था ना, दोनों का काम हो जाता। पर नहीं, लगता है कि उनको भी धीरे धीरे असलियत हो रही है, क्योंकि उनके व्लॉग के नीचे जैसे जैसे कमेंट आते ना, अब उनकी भी लगता है आंखें खुलती जा रही हैं धीरे धीरे। आज हमारी गलती ये हो गई कि हम इसके शेड्यूल के हिसाब से नहीं निकले। ओ my God, ये क्या मैंने सुन लिया। जब बाहर घूमने फिरने जाते हैं तो क्या ऐसा कोई शेड्यूल होता ही है? वहाँ अपने आप ही टाइम चेंज हो जाती है। अगर कहीं पर भी आप ऐसे इंडिया से बाहर जाओगे तो वहाँ तो और भी ज़्यादा टाइम की बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो वहाँ टाइम शेड्यूल चेक करोगे क्या आप वहाँ पर भी? तो कल जब ये दोपहर की नैप लेके उठेगा ना तो तब अपन निकल जाएंगे। और आज जनाब ने जब मैं स्टो-, ये पॉडकास्ट बना रही थी तो जनाब ने स्टोरी डाली है, दिल्ली में घूम रहे हैं भाई, दिल्ली का जो इंडिया गेट है ना वहाँ की फ़ोटो डाली है। तो ये था जनाब का सुपर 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 फ्लॉप, बिल्कुल एकदम बोरिंग, सुपर बोरिंग व्लॉग जिसमें कुछ भी नहीं था। इतना भी कंटेंट तब हो पाया जब इसमें मैडम ऐड हो गई हैं, बच्चा ऐड हो गया है। और सबसे बेस्ट पार्ट तो वो कुछ सेकंड की क्लिपिंग थी जिसमें उसने बच्चे से, बच्चे ने बड़े ही प्यार से, बड़ी ही प्यारी सी आवाज़ में बोला था मम्मा, वो सबसे बेस्ट पार्ट था। बाकी तो सुपर बोरिंग ही था। चलिए आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अपनी ओपिनियन मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ एक और नई video के साथ, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।